नमस्कार, एक बार फिर से आपका स्वागत है Cricket Kesari में। मैं हूं अविनाश। वुमेन्स टूर्नामेंट की सबसे महंगी टीम Gujarat Giants ने कल Delhi Capitals जैसी मजबूत टीम को 11 रन से मात दे दी। इस मुकाबले में पहले गुजरात बल्लेबाजी करते हुए स्कोर बोर्ड पर अपने 4 विकेट खोकर 147 रन लगाए। वहीं दिल्ली अपने सारे विकेट खोकर सिर्फ 136 रन ही बना पाई। Gujarat Giants को इस जीत से अंक तालिका में भी फायदा हुआ है, जहां यह टीम अंतिम स्थान पर थी तो अब 4 अंकों के साथ चौथे स्थान पर पहुंच चुकी है। आइए वीडियो के जरिए जानते हैं इससे जुड़ी आगे की खबरें। Delhi Capitals की कप्तान मैकलेनिन ने कल टॉस जीतकर पहले गुजरात को बल्लेबाजी करने का न्योता दिया, जिसका इस टीम के खिलाड़ियों ने खूब फायदा उठाया। सोफिया डंकली के 4 रन पर आउट होने के बाद Wolvaardt 57 और हरलीन देओल 31 ने टीम को अच्छे से संभाली और साथ साथ अच्छी साझेदारी भी निभाई। इस जोड़ी के टूटने के बाद प्लेयर ऑफ the match रही Ashleigh Gardner ने 33 गेंदों पर 9 चौके की मदद से 51 रन बनाए और टीम को एक अच्छे टोटल तक पहुंचाई। वहीं Delhi Capitals की तरफ से जेस जॉनसन को 2 विकेट मिले। वहीं मैरिजन कैप और अरुंधति रेड्डी को एक एक विकेट मिला है। 148 रन के लक्ष्य का पीछा करने उतरी दिल्ली की शुरुआत कुछ खास नहीं रही। ओपनर बल्लेबाज shefali Verma 8 रन पर सस्ते में आउट हो गई। इसके बाद मैकलेनिन का भी बल्ला नहीं बोला और मात्र 18 रन पर वो आउट हो गई। इसके बाद इनफॉर्म बल्लेबाज जेमिमा Rodrigues 1, Jess Jonassen 4, Taniya Bhatia 1, Radha Yadav 1 run बनाकर सस्ते में आउट होती चली गई। एलिसा कैप्सी 22, मैरिजाने कैप 36 और अरुंधति रेड्डी की 25 रन की पारी भी टीम के काम नहीं आई। गुजरात की गेंदबाजी की बात करें तो किम गार्थ, तनुजा कंवर और Ashleigh Gardner को 2-2 विकेट मिले। इसके अलावा कप्तान स्नेह राणा और हरलीन देओल ने भी अपने खाते में एक एक विकेट डाले। वहीं आज अब कोई मुकाबला नहीं खेला जाने वाला है। हालांकि कल यानी 18 मार्च को 2 मुकाबले खेले जाएंगे, जिसमें कि पहला मुकाबला मुंबई इंडियंस और यूपी वॉरियर्स के बीच 3:30 बजे से DY Patil stadium में खेला जाएगा। तो वहीं दूसरा मुकाबला RCB और Gujarat Giants के बीच होना है। क्रिकेट से जुड़ी ऐसी और अपडेट को जानने के लिए देखते रहिए Cricket Kesari. धन्यवाद।